सवाल नंबर एक, स्पेस सूट का वजन कितना होता है? सही जवाब, एक स्पेस सूट का वजन अंतरिक्ष यात्री के बिना 280 पाउंड यानी कि 127 केजी होता है। लेकिन अंतरिक्ष के माइक्रोग्रेविटी वातावरण में एक स्पेस सूट का वजन कुछ भी नहीं होता। सवाल नंबर दो, ओयो रूम्स का मालिक कौन है? सही जवाब, ओयो रूम के फाउंडर और मालिक तेईस साल के रितेश अग्रवाल हैं। 2013 में रितेश ने एक वेबसाइट तैयार किया जहां वो सस्ते और किफायती होटल्स के बारे में जानकारी देते थे। इस वेबसाइट का नाम ओरावल था। सवाल नंबर तीन, कभी-कभी फोन करने पर खुद की आवाज क्यों सुनाई देती है? सही जवाब, हर फोन में एक ट्रांसमीटर और एक रिसीवर होता है। हमारे आसपास बहुत सारे सिग्नल घूमते रहते हैं। जब एक आवृत्ति के दो तरंगे आपस में टकराती हैं तो आवाज फिर से आपके रिसीवर में वापस आ जाती है और आपको सुनाई देती है। सवाल नंबर चार, कपड़े का आविष्कार सबसे पहले किसने किया? सही जवाब, इंस्टीट्यूट फॉर इनोवेशनरी एंथ्रोपोलॉजी के मानव विज्ञानी ने मानव शरीर के जेनेटिक का एक अनुवांशिक विश्लेषण किया है, जिससे पता चलता है कि कपड़े का आविष्कार लगभग एक लाख सत्तर हजार साल पहले हुआ था। सवाल नंबर पाँच, महाभारत में गांधारी का नाम गांधारी क्यों है? सही जवाब, गांधारी गांधार देश के सबूल नामक राजा की कन्या थी। क्योंकि वह गांधार की राजकुमारी थी, इसलिए उनका नाम गांधारी पड़ा। वह हस्तिनापुर के महाराज धृतराष्ट्र की पत्नी और दुर्योधन आदि सौ कौरवों की माता भी थी। सवाल नंबर छह, चांद हमें छोटा बड़ा क्यों दिखाई देता है? सही जवाब, चांद का खुद का कोई प्रकाश नहीं होता, ये सूर्य के प्रकाश से रोशन होता है। चांद के जिस हिस्से पर सूर्य का प्रकाश पहुंचता है हमें वही दिखाई देता है, और जिस हिस्से तक सूर्य की किरणें नहीं पहुंचती वहां अंधेरा होता है। चांद एक गोल गेंद की तरह है। सवाल नंबर सात, सबसे ज्यादा प्रोटीन किसमें पाया जाता है? सही जवाब, सबसे अच्छा प्रोटीन स्रोत चिकन ब्रेस्ट, मुर्गी का सीना और अंडे का सफेद भाग में पाया जाता है, जिसमें प्रोटीन के सारे क्राइटेरियाज पूरे होते हैं। इसके अलावा सोयाबीन, डेयरी प्रोडक्ट्स, चना, बादाम आदि में भी प्रोटीन होता है। सवाल नंबर आठ, एक इंसान लगातार कितने घंटे तक सो सकता है? सही जवाब, एक स्वास्थ्य मनुष्य लगातार सात से नौ घंटे तक सो सकता है, जबकि हाइपरसोमनिया मरीज दस से बारह घंटे तक लगातार सो सकते हैं, जिसे ओवर स्लीपिंग भी कहते हैं।
सवाल नंबर नौ, लड़कियाँ आर्मी कैसे ज्वाइन कर सकती हैं? सही जवाब, इंडियन आर्मी में जाने के लिए महिलाओं को कम से कम दसवीं पास और अफसर पोस्ट में जाने के लिए ग्रेजुएशन पूरा होना चाहिए और आयु 17.5 से लेकर 21 इयर्स की होनी चाहिए। ऊंचाई कम से कम 142 सेंटीमीटर की होनी चाहिए। महिलाएँ इंडियन आर्मी की ऑफिशियल वेबसाइट पर अप्लाई कर सकती हैं। सवाल नंबर 10, लव कुश की मृत्यु कैसे हुई थी? सही जवाब, पौराणिक कहानियों के अनुसार लव और कुश पर एक राक्षस ने हमला किया था और लड़ते लड़ते दोनों की मृत्यु हो गई। उस राक्षस को भगवान शिव ने त्रिशूल के साथ वरदान दिया था और बाद में उन राक्षसों को हनुमान जी ने मार डाला था।
दोस्तों, अब तक की सभी वीडियो की लिंक नीचे पिन कमेंट में दी गई है, आप वहां से देख सकते हैं। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। जय हिंद।